जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज अपने घर में खुद की कार कैसे सफाई करें इसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। आप लोगों को ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए जल्द से जल्द एक आसान तरीका कार को किस प्रकार से सफाई करते हैं वो मैं आप लोगों को तरीका बताऊंगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा आपको समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा तरीका है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों सबसे पहले गाड़ी को भिगा लेना है आपने, सर्फ डाल के उसमें थोड़ा सा गाड़ी को भिगा देना। उसके बाद आपने फॉर्म तैयार करना है। जेपीटी मशीन रहेगी, साथ में एक बाज़ार से एक फॉर्म आता है जो आपको शैम्पू फॉर्म कहा जाता है, एक लिक्विड उसमें होता है गाढ़ा। जब भी आप इसको बाज़ार से लेते हैं तो एक बार हिला के तब उसको आप देख सकते हो मशीन के आगे एक जेपीटी बॉटल है, उसमें डालना है, मशीन के आगे फिट करना है। उसके बाद आपने इस प्रकार से पूरी गाड़ी में फॉर्म करना है। ऐसा लगेगा जैसे बर्फ़ की चादर ढक गई। आप ज़्यादा बोलो हैवी उसमें भी कर सकते हो, आप नॉर्मल उसमें भी कर सकते हो। मैंने देखो हैवी में किया हुआ है, आप देख सकते हो आप कितना ऐसा लग रहा है जैसे पूरा गाड़ी एक बर्फ़ की चादर से ढकी हुई है। तो इस प्रकार से आपने पूरे टायर से लेकर पूरा आप नीचे भी कर सकते हो और बेटर है। कम से कम पंद्रह मिनट तक आपने इसको करके छोड़ देना है। इस प्रकार से आप चारों तरफ से एक बार फॉर्मिंग करेंगे। फॉर्मिंग करने के बाद उसके बाद आपको पंद्रह या बीस मिनट तक आपको छोड़ना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, कपड़े से चारों तरफ गाड़ी को क्या है आपने रब करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने चारों तरफ से गाड़ी को पूरा फॉर्मिंग कर दिया है। आपका पीछे जो है शीशे वाला पूरा मैंने बोला आपको 360 डिग्री गाड़ी का हो सके तो आप इस प्रकार से ये देखिए, नीचे भी आप नीचे टायर रहता है उसमें भी आप मार दीजिए थोड़ा सा, जो बॉडी है इनर बॉडी और आउटर बॉडी चारों तरफ से आप इस प्रकार से रबिंग कर सकते हो। जब आपका पूरा एक बार फॉर्मिंग हो गया, रबिंग हो गया है, तब आपने क्या करना है। तो दोस्तों मैंने जैसे बताया आपको शुरू में आपको सर्फ वाले पानी से गाड़ी को गीला करना है। गीला करने के बाद आपको थोड़ी देर रुकना है। उसके बाद आपने क्या है फॉर्मिंग वाला पूरे गाड़ी में 10-15 मिनट मार के रख देना है। उसके साथ में आपने क्या है सफाई करते जाना है। तीसरा आपका रहता है आपका जो आपका पॉलिश है, पॉलिश डालकर आपको उसमें लगाना है। उसके बाद धीरे धीरे आपने कपड़ा फिर मारना है। लास्ट में आपने क्या करना है, गाड़ी को पूरी तरह से साफ पानी से धोना है। धोते समय आप हमेशा ध्यान रखिए, कभी भी आप डायरेक्ट गाड़ी के सीट के अंदर पानी नहीं डालना। आपने साइड से दरवाजे के कॉर्नर से आपने क्या करना है, पानी डालना है। एक आपको बिल्कुल 90 डिग्री से पानी डालते हुए जाना है ताकि डायरेक्ट पानी अंदर ना जाए, क्योंकि दरवाजे के कॉर्नर या साइड में बहुत गंदगी सफा वो होता है जो साफ नहीं होता है। तो आपको ध्यान रखना हमेशा साइड और 90 डिग्री से पानी डालना है ताकि बाहर गाड़ी के अंदर जाए और बाहर ना जाए। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिए। और दूसरी बात है, जब आपकी गाड़ी पूरी साफ़ हो जाती है थोड़ी देर के लिए धूप में रखना है आपने। धूप में रखने के बाद पानी जो है पूरा ड्राई हो जाएगा। कोशिश करिए अगर दरवाज़ा खोल के रख सकते हैं तो वो और बेटर है, इसका हमेशा ध्यान रखिए। आज धूप अच्छी है, देख सकते हैं आप पूरा मेरा गाड़ी अब मैंने पूरा साफ़ सफाई करके होने वाला है। ये देखिए तकरीबन हो चुका है, आप देख सकते हो तकरीबन 90 परसेंट हो चुका है। इस प्रकार से आपने पूरी गाड़ी को सफाई करना है। ये ध्यान रखें, जब भी आप प्रेशर मारते हो मशीन का तो बिल्कुल हैवी, बिल्कुल पिन वाला नहीं मारना, थोड़ा सा वाइड वाइड एंगल वाला मारना है ना, ताकि आपको जो है गाड़ी में पेंट में असर ना करे। अगर आप डायरेक्ट पिन वाला मारेंगे है ना, तो उससे क्या है गाड़ी का पेंट हार्म होने का डर रहता है, पेंट निकलने का डर रहता है। इसलिए हमेशा इसको वाइड एंगल में मारें ताकि आपके पेंट को कोई नुकसान ना हो। देखिए दोस्तों, जब आपकी पूरी गाड़ी सफाई हो जाती है, दरवाज़ा खोल के रखिए, डायरेक्ट इंजन के अंदर पानी नहीं मारना है, दो तीन बार स्पीड से आपने लेफ्ट राइट करना है बस, इससे ज़्यादा आपने गाड़ी के अंदर कभी भी पानी नहीं मारना है, साथ ना ही आपको सीट के अंदर कोई पानी मारना है। तो लास्ट में आपका देखिए रिजल्ट आपके सामने है, पूरी गाड़ी सफाई हो चुकी है। तो कैसी लगी वीडियो जरूर बताना। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।